कलकत्ता से सुमित्रा जी स्वागत है आपका नमस्कार मैदम जी नमस्कार मैम हकीं साब नमस्कार जाहीं हकीं साब मैं 5-6 महिने से मैं गउन्चिया खा रही हूँ अभी मेरा खतम हो गया है लेकिन मेरे बीच में काफी ठीच था कमर में दर्द और टांग में जो आता था नहीं आता था लेकिन अभी मैं देख रही हूँ लास्ट मैना जब खतम हुआ जो उन्चिया तब से मेरे ठोड़ा दरद रहता है टांग में चांग में भी और पाओं में मेरे दर्द रहता है भी भी तो मैं क्या करूँ हो पिसके लिए अच्छे देखी कभी कभी ये दर्द होगा आपको जब भी आप वजन उठाएंगे वेस्टर्ण टाइलेट यूज नहीं करेंगे तब आपको बार बार ये हो सकता है अगर इस्तफाकन हो जाए तो दर्द की दवा ले लेना और अगर ये मुस्तकिल हो तो गौंसिया इलाज है इसका और अधा अधा गिराम इसकी खुराक है एक बार या दो बार ले सकते हैं वेट जादा है तो बार बार आपको परिशानी होगी तो वेट कम करने की भी आप दवा ले सकते हैं और जिंदगी में कई बार ये आपको परिशान करेगा, आपका इसका तजर्बा हो गया, जब भी जरुरत हो आप इसे दुबारा इस्तमाल कर सकते हैं। मेरी कृत्ती बार में, मेरी बाइक की जो रहा है, वो कोट्री शेक्स में उसको भी डिप्रेशन की प्रबला है और नीम नहीं आती, उसका बात आता है। हर एक आदमी को डिप्रेशन है आजकल, कभी सोचता हूं मुझे भी अक्सार डिप्रेशन हो जाता है। जिसे दुनिया के हालात होते हैं, जिसे घर के हालात होते हैं, डिप्रेशन का आनाते हैं। जो भी आदमी जिम्मदार है वो सोचता जादा है, और उस सोच से निकल कर आना चाहिए। कभी-कभी हम डीप सोचकर वह ही रह जाते हैं, और भगवान पर भरोसा करें। कोई भी परिशानी आये तो उसमें कोशिश करें, जितनी भी आप कर सकते हैं, बाकी सब भगवान पर छोड़ दें। अगर उसमें काम्यावी नहीं मिली तो उसमें भी इत्मिलान रखें कि भगवान की तरफ से आपके लिए यही बैतर है। और एक चमच धनिये का पौडर रोजाना दो बार खाए। धनिया तो आप जानते हैं धनिये का पौडर एक चमच खाकर और एक चुटकी नमक, जैतुन, दो गिलास पानी मिलाकर यह पानी पी लिया करें। दिन में एक बार या दो बार, सुबह और रात को सोते वक्त, आप दोनों को फाइदा होना मुम्किन है। हकीम साब जो बात इन्होंने कही कि डिप्रेशन फिर नीद नहीं आती, उपर से गुसा बहुत जादा आता है। तो यह तीनों चीजे अगर किसी भी व्यक्ति को हो गई तो वैसे ही बिमार ही है। अधिकर डिप तो सब समझदार लोग जाते हैं। डिप कोई भी पागल आदमी नहीं जाता है। समझदार आदमी जाता है। इतनी परिशानियां हैं दुनिया में, समाज में, घर में, हर तना परिशानी, फसाद आपस में, रडाई, जगड़े, उस्वा में अदूरनी कि परिशानी जाए उसलिगा जाए. जिससे हालात हो वैसा हो जाए और भगवान का शुक्र वाला ज़रू हो जातर लोग वो डिप्रेशन में जाते हैं जो भगवान का शुक्र नहीं करते हैं लेकि जिस हाल में भी भगवान रखे अगर वो हमें दो वसकी रोटी हलाल रोजी रिश्वत वाली नहीं मेहनत वाली और हक वाली हलाल वाली दे रहा है तो उसका बहुत बड़ा करम है बस ये रोटी ही सच्चाई है जिन्दगी की बाकि पढ़ेगा नहीं आदमी तो चल जाएगा और घर नहीं होगा तो फुटपात पैस हो जाएगा और हर चीज़ को आप कवर कर सकते हैं अगर रोटी नहीं है तो जी नहीं सकते हैं अगर भगवान रोटी दे रहा है दोबत की इज़त से समझ लिजे उसकी बहुत बड़ी इनायत है अब आपको जो कुछ चाहिए तो जो कुछ भगवान ने दिया है उसका शुक्र करें अगर आपने यहां से दिल से भगवान का शुक्र किया भगवान को राजी कर लिया तो जो चाहोगे भगवान आपको दे सकता है लेकिन आप किसी का दिल नहीं दुखाएं माबाप की सेवा करें जिसका जो हक है उसको वो हक दें किसी का हक ना मारें गरीबों से महबत करें और इन बातों से भगवान राजी होता है और जिसने भगवान को राजी कर लिया वो भगवान से हर चीज ले सकता है जो उसके लिए मुश्किल हो और नामुम्किन हो यह मेरा अपना तजर्बा है बलकुल अगले कॉलर है सहरनपूर से नरेश जी स्वागत है आपका जी सर मेरा बैटनी में खून आवागी नरेश जी देखिए नस्खा लिख वीजए और बनाईए और इस्तमाल करिए एक तो आप ऐसी चीज़े खाया करें जो असानी से हजम हो जाए हलकी गजाएं खाएं और एक नस्खा है वो बना ले एक कत्था जो पन्वाडी पान पर कत्था लगाता है ना कत्था ही सा होता है वो कत्था ले सो ग्राम सुकावा मिलता है कत्था सफेद केते हैं कत्था सफेद सो ग्राम ले ले और कत्ता सफेद 100 ग्राम और लाजवंती 100 ग्राम इस सब गोल की भूसी 100 ग्राम और गॉन मौरिंगा सफेद ये नकली बहुत मिलता असली लेना सफेद गॉन मौरिंगा और धनिया 100 ग्राम इन सब को खुब बारिक पॉडर बनाएं और दो ग्राम सुबा काएं दो ग्राम शाम को एक एक कब दूट से काने से पहले काएं तो बहुत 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 रहे या इनकी गोलिया बना ले इस पॉडर की और काबली चन्ने की बराबर गोलिया बना ल नाच्टे से पहले दूद के साथ दो गोली शाम को लिए तो जितना नुस्का मैंने बताया है इतना नुस्का अपने बनाया तो इसके खत्म होने से पहले आपको अच्छा होना मुम्किन है अगले कॉलर है यमना नगर से सुरेश पाल जी स्वागत है आपका मैंने बहु के बारें पूछ नहीं है हां जी बताये है मेरी बहु को थारेड भी है जी और गतिया भी है ठीक है मुझे देखिए धनिया और अलसी अलसी को हलका सा भूलने और धनिये के साथ पौडर बना ले और एक आता है गौन सियाह काला गौन ये असली लेना नकली बहुत मिलता है गौन सियाह आधा गिराम और ये जो धनिया और अलसी का पौडर आपने बनाया है ये एक चमच है याद रखें ये गौन सियाह असली ले और आधा गिराम इसमें मिलाकर सुबा और शाम खाने के बाद चम्मच भर कर ये इस्तेमाल किया करें दिन में दो बार और जो थायरेट की दवा वगेरा है वो भी चलती रहें दें और हर दो महीने में पिर आप थायरेट के टेस्ट कराएं तो आपको अच्छा लगेगा डोक्टर को भी आपके के उनका थायरेट कंट्रोल आता जाएगा जितना कंट्रोल आए आपके डोक्टर के मश्वरे से वो उनकी थायरेट की गोली को प्रोटेंसी कम करते करते उसे चुड़ाएंगे इसमें शह साथ महीने लग सकते हैं दोनों चीज़ें दोनों रोग वच्छी के ठीक हो सकते हैं आपकी बहु के यूपी से अमराना हमारे साथ जुड़ गई है सुअगत है आपका जी बताइए या आई आरी आपकी अवाज जी आरी आरी है आपकी आवाज इसलाने गुम वालेकुम असलाम बालेकुम असलाम अश्वियु मुझे न जश्व मुझे जैसे जश्शक जोड़ा तोड़ा बोट जाड़ का काम करते हैं अग्षा लगजे होती है ती का ने लगजाती है जो काम हो जाता है कितनी उमर है इम्राना आपकी पच्टीस अच्छा बच्चा देखिए ये मरस जिसको होता है उसमें कुछते मुदाफियत यानि इम्मुनिटी की कमी होती है और अगर इसका इलाज पांचे महीने किया जाए तो फाइदा मुम्किन है बशर्ते के आप खटी चीजे और ठंडी चीजे भी छोड़ दे इलाज के दोरान तो उसका इलाज मैं बताता हूं आप लिख लीजे अगर आपके पास कलम है और कौपी है तो आपके बड़ा काम आएगी देखिए सपिस्तान एक दवा है जिसको आपके लिख जबान में लिसोडा कहते है यनि लिसोडा 100 ग्राम और उन्नाब 100 ग्राम और अलसी 100 ग्राम सपिस्तान उन्नाब अलसी 100 ग्राम खरीदे उन्नाब की गुटली निकाल कर फैकनी पड़ेगी और इसमें 30 ग्राम पीपले जो हमारे किचन के गरम मसालों में पाई पीपला मूल भी कहते हैं हिंदी में पीपल है इसमें 30 ग्राम मिलाके पौडर बना लें अब ये एक चम्मच सुबह खाली पेट निहार मुझे से कहते हैं गरम पानी या गरम गरम चाय के साथ आप सुबह निहार मुझे काएं और रात को सोते वक्त एक चम्मच इसका छोटा कि चम्मच बहर के क्या करें आपको फाइदा होना मुमकिन है लेकिन 6-7 मेने लगाता लेनी होगी ओख़टी चीजे बिलकुल तरक कर दे बिलकुल नगा है तो फाइदा मुमकिन है पंजाब से हैं लता जी स्वागत है आपका आपका नमश्कार मैं नमश्कार मैं बड़े दिनावाद दर्फन होएने मेडम जी टोड़ी जी माम और बीजी नमस्कार बीजी जैहिन स्वागत है हमारी बेन का पहले तो आप बीजी रहे एकने दिन आये ही और बाद में हम बीजी होगी भाई अच्छा आप खेरियत से हैं तब ये अच्छी है आपकी आपकी कित पासे स अच्छा है बताईगे एक अपना बाई कितालदा लड़क है उनको ठीका और जखाम काफी रहता है लेकिन ना उनको चार मीन होगे उना आवलन उसका देखे साथ में उनको फिर तोड़ा सा नम्त जैतून भी दिया भी चलो अलर्जी के साथ हो तकता है लेकिन बो कहता है न हम उसको पुछे का मतलते हैं तो नहीं कि गर्मी का मारा उसको होता हूँ जिकाम तो उसको क्या दे और एक और स्वाल है एक बच्चे की उमर है सादे चार साथ उनकी ना सकिन्पे जैसे फिलक्रेजे होते हैं वो हो जाते हैं उनको ना बहुत टाइंग होगे अपचारे दो क्या निशानात होते हैं निशानात होते हैं फिलक्रे हो जाते हैं फिलक्रे पानी के जैसे पानी के दाने छोटे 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 हाँ फिलक्रे फिलक्रे होते हैं जैसे चाले कह देते हैं हम फिलक्रे से चाले टाइप के हाँ जी चाले टाइप के पानी के फिलक्रे आप बोल आप तो खेर समझदार हैं बहुत लेकिन उनको समझाना बहुत ज़रूरी है कि एक चुटकी नमक जैतुन एक लीटर पानी में मिला दे और ये पूरा एक लीटर पानी बच्चा एक दिन में या दो दिन में पी ले बाकी जो दूद दूद पीता है वो सब पी सकता है तो एक साथ ना पी तो पीएगा भी नहीं और पीना भी नहीं चाहिए ये वो साड़ा चार साल के बच्चे का है लेकिन एक चुटकी से ज़्यादा नहीं डाले और जब भी बानी ये शर्बत माँगे तो इस पानी में शर्बत बना दें इस दूद दूद पिये तो ये पानी थोड़ा सा दूद में डाल दें कुछ भी खाए ना तो ये पानी जरा सा लेकिन एक लीटर में डालें एक लीटर एक बोतल में एक चुटकी मिला है एतियास से दें पूरे 24 घंटे में बस एक बोतल उसके पेट में जानी चाहिए तो जिस तरह भी आप इस्तमाल करें और क्या सवाल था बाइस साल का एक बच्चा है जिने जुखाम च्छीके रहती है जी उनको याद रखें कि उनको नुस्खा तो यही देना है लेकिन एक चुटकी या उस से कम गौन चिल गोज़ा मिला कर देना है तब उनको फाइदा मुम्किन है कम उसकम एक बार पूरे दिड़ में जैसे दो बार नुस्खा लेते हैं तो एक पार एक चुटकी गौन चिल गोज़ा एक खुराक मिला के दे और एक खुराक ऐसी दे दे गौन चिल गोज़ा बहुत तेज होता है इसके एक ही बार दे तो बहुत जल्द उसको कंट्रॉल हो करते है